सीदर साथ निभाना साथिया में आज होगा सबसे बड़ा ट्विस्ट बा के रंग ही बदल गये हैं जब से अनंत और गहना की शादी हुई है बा के बारे में क्या क्या न सोचा था सबको लगा था कि बा और बाबुजी ही है जो गहना को इतना प्यार करते हैं पेटी की तरह म कि बा ने हाथ मिला लिया है कनक बहु और हेमा बहु से आप सभी चानते हैं कि कनक और हेमा गहना को पसंद नहीं करती और ना ही वो दोनों चाहती है कि जल से जल गहना इस घर को छोड़के चली जाए और यही चाहत रखती है हमारी बा भी और ऐसे में कनक बा और हेमा तीनो तो मिलकर गेहना को घर से निकालने का एक नया प्लान बनाती है। बाज आती है राधिका के पास उससे मिलने। राधिका वही जो अनंत का पहला प्यार है। यहां पर बाज आती है और कहती है कि तुम्हें तो पता है अनंत की शादी किस सरकमिस्टेंसेज में हुई। उसकी मर्जी के खिलाफ हुई। वो आज भी तुमसे प्यार करता है। जब से उसकी शादी गेहना से हो गई है। वो हमेशा दुखी रहता है, बहुत मायूस रहता है और हर समय तुम्हारे बारे में सोचता रहता है। यहां आप देखेंगे राधिका भी अनंत को खो कर खुश नहीं है, वो उसे बहुत प्यार करती है। और ऐसे में उसे एक उमीद की किरण दिखती है और बाह कहती है कि तुम्हें वापस घर आना है और यहां पर फिर से अनंत का दिल जीतना है और गहना को घर से बाहर निकालना है। आने वाल एपिसोड में आप देखेंगे कि बड़ा ट्विस्ट होगा, पंडी जी कहेंगे कि यह कैसी रात आने वाली है जिस दिन अनंत और गहना एक दूसरे का मूँ न देखें। लेकिन हेमा और कनक की वज़ा से अपशगुन हो जाता है, आनंत गहना का मूँ देख लेता है। अब देखना यह है कि इसके बाद इनकी जिंदगी में कौन सा बड़ा अपशगुन होने वाला है।